अनिल क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। सभी BSTC की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स को मेरी शुभकामनाएँ कि आप जीवन में ज़रूर सफलता प्राप्त करें और भावी शिक्षक आप हैं तो देश की प्रगति में अपना योगदान दें। तो आप सभी BSTC 2020 के स्टूडेंट्स और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स मानसिक योग्यता शॉर्ट ट्रिक के द्वारा सीखने के लिए और BSTC की निःशुल्क तैयारी करने के लिए Anil classes YouTube चैनल को Subscribe करें और अधिक से अधिक शेयर करके बच्चों तक पहुंचाएं। तो आज हम पहला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं मानसिक योग्यता का, वो है स्थान और क्रम परीक्षण से संबंधित। उसमें अपन स्थान और क्रम परीक्षण से संबंधित, जिसको मैं आपको अच्छे से समझाने का प्रयास करूंगा। किसी भी सवाल को हल करने से पहले अपने को विशेष रूप से ध्यान ये रखना होता है कि सवाल को अच्छे से समझना है। पहला सवाल, एक पंक्ति में राम बाएं से दसवां है। पंक्ति यानी कतार, लाइन जिसे अपन कहेंगे, राम बाएं से दसवें स्थान पर है और दाएं से चौदहवें स्थान पर है। ठीक है, बाएं से है दसवें और दाएं से है चौदहवें स्थान पर। तो बताओ पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं? पहले तो अपने को ध्यान रखना है सवाल पूछ क्या रहा है। पूछ रहा है कि पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं। जब कुल छात्र, कुल पुस्तकें, कुल पेड़ या ऐसी कोई भी सामग्री जिनका स्थान आगे पीछे ऊपर नीचे या बाएं दाएं से दिया हुआ हो और कुल पूछा जाए तो वहाँ आपको शॉर्ट ट्रिक काम में लेना है। वो लेना है एक तरफ से स्थान, जैसे यहाँ राम का स्थान है बाएं से दसवां, प्लस दूसरी तरफ से स्थान, तो यहाँ राम का दाएं से स्थान है वो चौदहवां, माइनस एक। अब आप सोच रहे होंगे माइनस एक कहाँ से आया, तो आपको ये ध्यान रखना है कि राम बाएं से दसवां, दाएं से चौदहवां। राम कितनी बार आया? दो बार। तो अपन ने एक राम को क्या कर लिया? कम कर लिया। ठीक है, तो दस और चौदह कितने हो गए? चौबीस, और चौबीस माइनस एक बराबर अपना आंसर जल्दी से एक सेकंड के अंदर आ गया, वो आ गया तेईस। ठीक है, तो इस तरह से अपना सी सही उत्तर हो गया। आपको समझ में आ गया होगा कि कुल छात्र या कुल चीज़ें पूछी हुई हो तो बाएं से और दाएं से या जिस तरफ से भी दोनों तरफ से जो स्थान हो उन दोनों को जोड़ना है और माइनस एक करना है। ठीक है, इस तरह से अपन इसका अगला उदाहरण देखते हैं, एक और उदाहरण ऐसे ही सवाल का जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो इसमें अपन देखेंगे कि एक कतार में नीम का पेड़ आगे से चौदहवां है। कौन सा स्थान है भाई नीम के पेड़ का? चौदहवां। पीछे से कौन सा स्थान है? सोलहवां। तो अपन ने वही काम कर लिया, आगे से और पीछे से दोनों क्या कर लिया? जोड़ लिया। और कुल पेड़ ही पूछे हैं तो अपन क्या करेंगे? एक घटा लेंगे। चौदह और सोलह हो गए अपने तीस, और तीस में से एक गया, अपना उत्तर आ गया, वो आ गया उनतीस। यानी आप ऐसे सवालों को एक सेकंड के अंदर हल कर सकते हैं। आपको एक दो चार सवाल हल करने के बाद अच्छे से आप जब बार बार अभ्यास करेंगे तो आपको शॉर्ट ट्रिक रटने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप अपने दिमाग में इस तरह से रखें कि भाई जब कुल चीज़ें पूछी हुई हो तो अपने को क्या करना है कि अपने को जिस व्यक्ति या वस्तु का स्थान है उन दोनों स्थानों को जोड़ना है और एक घटाना है। इस तरह से आप इस सवाल को हल कर पाएंगे। अब आप देखेंगे कि इसमें एक ही तरीके के सवाल नहीं आते। स्थान और क्रम परीक्षण के अंदर दो से तीन विधि, तीन या चार विधियों से सवाल आते हैं, तो मैं आपको सारी विधियां समझाने का प्रयास करूंगा। अब अलग क्वालिटी का सवाल कैसा आता है कि एक कक्षा में बहत्तर छात्र है, यानी कुल छात्रों की संख्या है वो अपने को दी हुई है, जिसमें अनिल बाएं से चालीसवां है। अनिल का स्थान एक तरफ से दिया हुआ है, दाएं से अनिल का स्थान क्या होगा। अब इसके अंदर कुल तो संख्या दी हुई है, तो इसके अंदर पहले वाला वो शॉर्ट ट्रिक काम नहीं करेगा, इसके अंदर नया तरीका आएगा, क्योंकि इसके अंदर कुल संख्या दी हुई है, उसमें तो कुल ज्ञात करनी थी। कुल दिए हुए हो तो अपने को लिखना है कुल छात्रों की संख्या, चिन्ह लगाना है माइनस का, क्योंकि एक तरफ का स्थान दिया हुआ है दूसरा तरफ का ज्ञात करना है तो उसको घटाना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। अनिल का बाएं से स्थान लिख दिया अपन ने चालीसवां। अब क्या करना है, अब अपने को करना है प्लस एक। इस बार भाई प्लस क्यों, आप देख रहे होंगे इस बार प्लस क्यों है, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि प्लस अपन ने इसलिए लिया कि अनिल बाएं से चालीसवां, यानी अपन ने चालीस निकाले तो अनिल को साथ में निकाल दिया, और दाएं से अनिल का स्थान पूछा है तो अपन को क्या किया, अनिल को वापस जोड़ दिया। तो बहत्तर में से चालीस गए, पीछे रहे बत्तीस, और अपन ने एक जोड़ दिया तो अनिल का दाएं से स्थान कौन सा हो गया, तैतीसवां। कौन सा स्थान हो गया भाई, तैतीसवां स्थान। ठीक है, तो इस तरह से ये जब कुल दिए हुए हो और एक तरफ से स्थान दिया हुआ हो तो दूसरी तरफ से अपन को निकालने का तरीका है। ऐसा ही सवाल सेम टू सेम है, सिर्फ क्वेश्चन ही चेंज है, बाकी आंसर वैसे ही आएगा। एक मेज पर कुल सैंतालीस पुस्तकें, कितनी पुस्तकें भाई, सैंतालीस। रामायण की पुस्तक नीचे से इक्कीसवें है, रामायण की पुस्तक कौन से स्थान पे है, इक्कीसवें, तो ऊपर से कौन से स्थान पर होगी, तो सैंतालीस माइनस अपन ने इक्कीस कर लिया, मतलब रामायण की पुस्तक को भी सैंतालीस में से सात में कम कर दिया, तो अपन वापस रामायण की पुस्तक को जोड़ देंगे। रामायण की कितनी पुस्तकें हैं, एक, तो अपन ने एक पुस्तक को जोड़ दिया। सैंतालीस में से इक्कीस गए, पीछे रह गए छब्बीस, और एक अपन ने रामायण की पुस्तक को जोड़ दिया, तो रामायण की पुस्तक का स्थान कितना हो गया, सत्ताईस। क्या हो गया भाई, सत्ताईस। इस तरह से अपना ये आंसर चुटकियों में आ गया। ये हो गए स्थान और क्रम परीक्षण का दूसरा तरीका। अब अपन देखेंगे स्थान और क्रम परीक्षण के तीसरे तरीके के कैसे सवाल आते हैं। इसके अंदर थोड़ी सी विविधता है, आपको सवाल को अच्छे से पहले समझना है। एक कक्षा में राम बाएं से दसवां है। कौन है भाई? राम है, बाएं से दसवां। श्याम दाएं से उन्नीसवां है। तो उसमें तो एक ही व्यक्ति था पीछे वाले सवालों में, इसमें एक में राम बाएं से दसवां, एक में श्याम दाएं से उन्नीसवां, यानी दो अलग अलग व्यक्ति। व्यक्ति कितने वो ध्यान रखना है, दो। तो अपन देख लिया राम बाएं से दसवां दस, श्याम दाएं से उन्नीसवां उन्नीस। अभी पूरा सवाल पढ़ लेते हैं। यदि इनके बीच में पांच व्यक्ति बैठे हैं, बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं? पांच, तो कम से कम कितने व्यक्ति लाइन में, पंक्ति में कुल कितने हैं, लेकिन कम से कम होने चाहिए। कुल ऐसे ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन जब सवाल कम से कम आया हो तो कैसे हल करना है। अपन ने कर लिया राम बाएं से दसवां है दस, प्लस श्याम दाएं से उन्नीसवां है तो उन्नीस, दोनों को जोड़ लिया। माइनस करना है अपने को बीच में बैठे हुए व्यक्तियों की संख्या कितनी है यहाँ पे, पाँच है, ठीक है। तो अपन ने ये लिख दिया पाँच, मैं इसको वापस लिख देता हूँ, ये अपन ने लिख दिया माइनस पाँच और माइनस दो, यानी कम से कम व्यक्ति पूछे हैं तो अपन को राम और श्याम को भी इसमें से घटा लेना है, ठीक है। तो दस और उन्नीस हो गए उनतीस, कितने हो गए उनतीस, और दोनों माइनस माइनस वालों को जोड़ लो, माइनस माइनस पाँच और दो हो गए सात, और इनको अब उनतीस में से अपन घटा लेंगे तो अपना सही उत्तर आ जाएगा, वो आ जाएगा बाईस, यानी अपना डी सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आ गई बात? तो जब कम से कम व्यक्ति पूछे जाएं और बीच में व्यक्तियों की संख्या भी दी हुई हो तो अपने को इस तरह से सवालों को हल करना है, ठीक है। अब इसी तरह का अगला उदाहरण अपन देखते हैं। एक कतार में कमला आगे से बारहवीं है, सेम टू सेम सवाल है। रीना पीछे से बीसवीं है। यदि इनके बीच में कम से कम सात बच्चे खड़े हैं, बताओ पंक्ति में कम से कम कितने छात्र हैं। तो अपने को ध्यान रखना है, कमला आगे से बारहवीं, रीना पीछे से बीसवीं, दोनों को क्या करना है, जोड़ना है। और बीच में कम से कम कितने बच्चे हैं उनको क्या करना है, घटाना है। और क्या घटाना है, दो। दो तो हमेशा घटाना ही है कम से कम पूछते ही, क्योंकि रीना और कमला भी इसके अंदर घट जाएगी। बारह और बीस कुल हो गए बत्तीस, माइनस सात और दो दोनों माइनस वालों को जोड़ दिया नौ, बत्तीस में से नौ गए, अपना आंसर आ गया, वो क्या आ गया तेईस। तो इस तरह से अपन स्थान और क्रम परीक्षण से संबंधित सवालों को चुटकियों के अंदर हल कर सकते हैं, चुटकियों में हल कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको मैंने अच्छे से प्रयास किया, फिर भी आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी क्लास कैसी लगी, और कुछ सुधार करने लायक हो तो भी अपनी राय ज़रूर दें।
और आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम, मोबाइल व्हाट्सएप नंबर और अपना ज़िला ज़रूर लिखें, अपना परिचय ज़रूर।